Find the quadratic polynomial sum of those sum of zeros is five by two, यानी कि आपको यहाँ पर मान लेना होगा कि हमारे पास दो जीरोज है, है ना, वी हैव जीरोज, ऐसा मान लीजिए कि zeros are one is alpha and second one is beta. तो यहाँ पर सम ऑफ जीरोज दे रखा है ना, सम ऑफ जीरोज दे रखा है, सम ऑफ जीरोज का मतलब अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू दे रखा है, एंड एक दे रखा है आपको product of zeros, product of zeros यानी कि अल्फा इंटू बीटा का मान दे रखा है। तो अल्फा प्लस बीटा देने का मतलब हो गया कि आपके पास ये फाइव बाई टू दे रखा है, है ना, sum of whose zeros is five by two and their product is one. अगर आपको इसके हेल्प से पॉलिनोमियल निकालना होता है तो फॉर्मूला क्या होता है कि एक्स स्क्वायर माइनस में अल्फा प्लस बीटा यानी कि वही sum of zeros into x plus में अल्फा इंटू बीटा होता है। तो एक्स स्क्वायर का x square minus alpha plus beta के लिए क्या हो जाएगा, ये आपका five by two x and plus का अल्फा इंटू बीटा के लिए ये आपका वन। अब इसको सॉल्व कर लीजिए ज़रा आप, जब इसको सॉल्व करेंगे आप तो आप पाएंगे क्या कि एक्स स्क्वायर माइनस का five by two x plus का one equal to zero place कर लीजिए, यहाँ पर जीरो फाइंड आउट करना है इसका तो, और यहाँ पर एलसीएम निकालिएगा तो एलसीएम इसका टू आएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, ये आपका टू एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव एक्स प्लस का two equal to zero. Cross multiply के साथ ही ये आपका टू एक्स स्क्वायर माइनस का five x plus two equal to zero हो जाएगा, क्योंकि ये क्रॉस मल्टीप्लाई जीरो से हाथ होगा और ये ख़त्म। अब आपको बस इसको सॉल्व करना है जीरोज के लिए। तो ये हमारा पॉलिनोमियल आ चुका है, एक तो आंसर आपका यहीं पे हो जाएगा और इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा पर्टिकुलर जीरो भी निकल जाएगा। तो यहाँ पर आप लिख लो इसको चीज़ को, और चलो आपको गुना करके लाना है फोर, गुना करके क्या लाना है फोर, और फोर को कुछ इस तरह से बांटना है कि आपका फाइव आ जाए। तो आप कहोगे फोर मल्टीप्लाई विथ वन फोर होता है, फोर में वन जोड़ोगे तो फाइव आ जाएगा। तो माइनस का फोर एक्स माइनस का एक्स प्लस का टू इधर हो जाएगा और इधर हो जाएगा आपका प्लस का two x square equal to zero. तो टू एक्स कॉमन निकालिएगा तो यहाँ पर आपका एक्स माइनस में फिर से टू हो जाएगा एंड माइनस का वन यहाँ से कॉमन निकाल लीजिएगा तो फिर से आपका एक्स माइनस टू बराबर में जीरो हो जाएगा। अब एक्स माइनस टू को कॉमन निकाल लेते हैं आप यहाँ पर से, तो two x minus one bracket के अंदर बचेगा। एक बार आपको एक्स माइनस टू के बराबर में जीरो को ले लेना है और दूसरी बार आपको x minus two x minus one के बराबर में जीरो को ले लेना है। जब इसको सॉल्व करेंगे तो एक्स का मान कितना आ जाएगा टू, तो एक जीरो हमारा ये हो गया और यहाँ पे एक्स का मान कितना हो जाएगा वन बाई टू, तो एक जीरो हमारा ये हो जाएगा। क्लियर है? तो ऐसा ही आपका आंसर आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा।